आप आ गए तो हम भी आ गए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो में क्लास ग्यारहवीं का गणित prashnavali 1.6 को। 1.6 न बाबू बहुत इजी है और आपके एग्जाम के भी उसे बहुत इंपॉर्टेंट है और आने वाले कंपटीशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस प्रश्नावली को ध्यान से करना है। सेट में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको यही एक्सरसाइज है, यही प्रश्नावली है, तो ध्यान से पढ़ना होगा, ठीक है। लेकिन आपको हम इस प्रश्नावली का क्वेश्चन करने से पहले आप लोगों का कुछ थ्योरी है, फार्मूला है, उसको पढ़ाते हैं, उसको थोड़ा पढ़ लीजिए। पाँच मिनट समय दे दीजिए, सब सीख जाएंगे, ठीक है। आइए, तो सबसे पहले हम ये सीखेंगे कि पहले तो हेडिंग डाल लीजिए कि प्रश्नावली, prashnavali 1.6, ठीक है। इसमें सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट एक फार्मूला है, उसी फार्मूला पर सारे क्वेश्चन बन जाता है, वो है N A union B, N number of A union B का फार्मूला, ठीक है। इसका होता है number of A plus number of B minus number of A intersection B होता है। इससे हमेशा याद रखिएगा, इसी फार्मूला का मदद से आप एन ए बता सकते हो, एन बी बता सकते हो, एन ए इंटरसेक्शन बी भी बता सकते हो। जब क्वेश्चन आएगा तो आपको बताएंगे। अभी आप सिर्फ और सिर्फ इस फार्मूला को याद रखो, आगे आने वाले एक्सरसाइज में बहुत काम देने वाला है, ठीक है। और एक आप लोग के लिए एक मंत्र दे रहे हैं, जो कि अभी ये मंत्र आप लोग को समझ में नहीं आएगा। देखिए, पूरा इस प्रश्नावली में या तो ए यूनियन बी निकालना होगा, नहीं तो ए इंटरसेक्शन बी निकालना होगा। तो मान लो अब यहाँ पर क्या है कि शब्दों में क्वेश्चन दिया गया है, तो आप कैसे समझोगे कि कब हमारा ए यूनियन बी निकलेगा, कब ए इंटरसेक्शन बी निकलेगा। इसके लिए मंत्र दे रहे हैं, लेकिन ये मंत्र अभी आप लोग को समझ में नहीं आएगा, जब क्वेश्चन करेंगे तब समझ में आता है, ठीक है। ये कोई बताता नहीं है, आप लोग को बता देते हैं, ठीक है। देखो, ए यूनियन कब कब निकालोगे, जब आपसे क्वेश्चन कहा जाएगा कि या तो ए या बी बताइए, क्वेश्चन में लास्ट में कह दिया जाएगा कि ए या बी बताइए, तो आप समझिए कि ए यूनियन बी बताना है। या तो, या तो ए या बी, इस कंडीशन में मतलब ए यूनियन बी बताना है, ठीक है। और एक ऐसे भी लिखा रहता है, कम से कम, कम से कम ए या बी में से, बी में से एक, जब इस तरह का भी लिखा रहेगा तो समझ लेना कि ए यूनियन बी ही बताना है, ठीक है। उसके बाद ए इंटरसेक्शन बी कब कब निकालना होगा, तो जब ए और बी निकालने की बात किया जाएगा तो समझ जाना कि ए इंटरसेक्शन बी का फॉर्मूला लगेगा, या दोनों दोनों निकालने के लिए बात करेगा ए और बी, उस कंडीशन में भी समझ लेना कि ए इंटरसेक्शन बी ही निकलेगा, या ऑल निकालने के लिए बोलेगा सभी, ए और बी सभी निकालने के लिए भी बोलेगा तो समझ लेना कि ए इंटरसेक्शन बी निकालेगा, ठीक है। और इसमें एक और इम्पोर्टेंट है कि जब रहता है सिर्फ केवल ए निकालिए, केवल ए का मान निकालिए, उस कंडीशन में number of A minus number of A intersection B को माइनस कर दिया जाता है, केवल ए निकालने के लिए, ठीक है। उसी तरह केवल बी निकालने के लिए बात किया जाएगा, केवल बी निकालने के लिए बात किया जाएगा, उस कंडीशन में भी number of B minus number of A intersection B ही किया जाता है। ये <coughs> ये सब जो फार्मूला है आप लोग को अभी समझ में नहीं आएगा, लेकिन जब क्वेश्चन कराएंगे ना तो उस टाइम पे सब बातें समझ में अपने आप आने लगती है, ठीक है। तो आपको अब क्या करना है, ये फार्मूला का याद रखिए, सबसे ज़्यादा यही फार्मूला यूज है। ये यूज होता है जब शब्दों में क्वेश्चन दिया रहता है, भुलवाने के लिए आप लोग को, ठीक है। तो चलिए अब हम शुरू करते हैं अपना prashnavali एक दस prashnavali 1.6 का क्वेश्चन नंबर वन पहले से लिख करके रखे हुए हैं, इसको सॉल्व करते हैं। एक बार बना लोगे जिंदगी भर नहीं भूलोगे, ठीक है। पहला क्वेश्चन क्या है कि यदि एक्स और वाई, देखो हम लोग अभी ए और बी का बात कर रहे थे, तो ए के जगह एक्स होता है, बी के जगह वाई होता है, तो इसलिए कंफ्यूजन मत होना, यहाँ एक्स और वाई, एक्स और वाई लिखेंगे, और क्या कुछ अंतर थोड़ी है। तो जिस तरह से क्वेश्चन दिया रहेगा उस तरह से फॉर्मूला लगाएंगे। ए बी का बात करेगा तो ए बी लगाएंगे, एक्स वाई का बात करेगा तो एक्स वाई लगाएंगे, ठीक है। चलिए, यदि एक्स और वाई दो ऐसे समुच्चय हैं कि एन एक्स बराबर सत्रह और एन वाई बराबर तेईस तथा एन एक्स यूनियन वाई अड़तीस है, तो एन एक्स इंटरसेक्शन वाई ज्ञात कीजिए, ये बताना है हम लोग को, ठीक है। तो इसको बताने के लिए क्या करना होगा, सबसे पहले देखो क्या करेंगे, आपको हम एक बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूला पढ़ा दिए, उस फार्मूला को याद रखेंगे तो कभी भूलेंगे नहीं, ठीक है। तो पहले क्या करते हैं, जो क्वेश्चन में दिया रहता है ना उससे लिख लेते हैं। एन एक्स हमें दिया है सत्रह, एन वाई दिया है तेईस, ठीक है, और एन एक्स यूनियन वाई दिया है अड़तीस, ठीक है। हमें क्या निकालना है, एन एक्स इंटरसेक्शन वाई क्या होगा ये निकालना है, ठीक है। तो हम कौन सा फार्मूला लगाएंगे, ये वाला फार्मूला जो भी बताए हैं ना, ये वाला तो लगा दो। एक्स वाई का बात किया है तो लिखेंगे number of X union Y, इसका फार्मूला क्या हो जाएगा, Number of X plus number of Y minus हो जाएगा number of X intersection Y. अब सबका मान भर दो, इसका मान दिया है अड़तीस तो यहाँ पर रखेंगे अड़तीस, इसका मान दिया है सत्रह तो यहाँ पर रखेंगे सत्रह, प्लस एन वाई का मान दिया है तेईस, ये हो गया तेईस, माइनस इसका तो मान नहीं दिया है, इसी को तो निकालना है, तो इसको ज्यों का त्यों रखेंगे, ठीक है। अब देखो बीच में बराबर का साइन है तो इम्प्लाइड डेट का साइन देना जरूरी है। ये देखो अड़तीस बराबर सत्रह और तेईस को जोड़ेंगे कितना होगा, चालीस, चालीस होगा, minus number of X intersection Y. अब देखो ये क्या है अड़तीस और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, बराबर में minus N X intersection Y हो गया। अब यहाँ से देखो तो क्या आएगा, माइनस दो आएगा और बराबर माइनस एक्स इंटरसेक्शन वाई, ये माइनस माइनस कट गया, यानी हमारा number of X intersection Y का जो मान आया क्या आ गया, दो। ये हमारा आंसर हो गया। समझ में सबको आया, किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब चलो क्वेश्चन वन हो गया, अब क्वेश्चन टू देखो। क्वेश्चन टू क्या कहा है कि यदि x और y दो ऐसे समुच्चय हैं कि x यूनियन y में 18 और x में 8 और y में 15 अवयव हैं तो x इंटरसेक्शन y में कितने अवयव होंगे। वही क्वेश्चन नंबर दो के जैसा ये भी बनेगा, बहुत इजी है। तो जो दिया रहता है उससे लिखो, number of x union y का जो मान दिया है वो दिया है 18, ठीक है। नंबर ऑफ x कितना दिया है वो दिया है 8, और नंबर ऑफ y कितना दिया है वो दिया है पंद्रह, ठीक है। तो number of x intersection y का मान निकालना है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है किसी को। चलो निकाल लेते हैं। फार्मूला तो पता है ही कि number of x union y का फार्मूला होता है number of x plus number of y minus number of x intersection y. अब सबका मान भर देंगे तो देखो इसका जो मान है वो है अठारह और इसका जो मान है ये है आठ और इसका मान है पंद्रह, माइनस इसका मान क्या नहीं दिया है ना, इसे निकालना है तो इसे निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ से देखो ये हो गया अठारह बराबर पंद्रह और आठ, पंद्रह पाँच बीस, ठीक है, बीस और तीन तैतीस, तैतीस ही होगा ना, पंद्रह आठ तेईस, ओ यार पंद्रह और आठ तेईस ना, कहाँ भी मेरा भी ध्यान चला जाता है, तेईस होगा, ठीक है। Minus number of X intersection Y. अब यहाँ से देखो ये अठारह का अठारह, ये प्लस से इधर जाएगा तो माइनस, बराबर है minus number of X intersection Y हो जाएगा। अब इसको घटाएंगे तो क्या आएगा, ये घटाएंगे तो आएगा माइनस पाँच, बराबर में minus number of X intersection Y हो गया। ये माइनस माइनस कट गया, यानी हमारा number of X intersection Y का जो मान आ गया वो आ गया पाँच। ये देखो आंसर, ठीक है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री को देख देखिए। तीसरा क्वेश्चन है कि 400 व्यक्तियों के समूह में 250 हिंदी तथा 200 अंग्रेजी बोल सकते हैं, तो कितने व्यक्ति हिंदी तथा अंग्रेजी दोनों बोल सकते हैं? ठीक है, दोनों का बात किया है तो दोनों का मतलब आपको समझाया है ना, एक बार दिखा देते हैं मंत्र। मंत्र देखो काम कैसे आएगा। जब बोले हैं कि दोनों निकालने के लिए बात करेगा तो समझ आना इंटरसेक्शन निकालना है, तो यहाँ भी क्या निकालना है आपको, इंटरसेक्शन ही, ठीक है। तो पहले तो जो दिया रहता है उसे लिखो, क्या क्या दिया है। सबसे पहले देखो 400 टोटल व्यक्ति हैं, जिसमें से हिंदी 250 लोग बोल रहे हैं, यानी हिंदी को एच से डिनोट करते हैं, यानी एन एच की संख्या जो है वो है आपका 250, और 200 अंग्रेजी यानी अंग्रेजी यानी एन ई कितने लोग हैं 200, और हिंदी और अंग्रेजी दो ही लोग हैं, दोनों को मिला करके टोटल व्यक्ति कितने हैं 400। तो यहाँ से नंबर ऑफ एच यूनियन दोनों मिला करके कितने व्यक्ति हैं 400 है, तो 400। आपको निकालना क्या है, दोनों बोलने वाले, तो number of H intersection E बताना है बस। तो मंत्र याद रहेगा तो फिर बन जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। चलो फार्मूला लगाओ, number of H union E, अब एक्स वाई के जगह एच ई आ गया, वही सब रहेगा फार्मूला, बस एच ई लगा देंगे। तो number of H plus number of E minus number of H intersection E. तो यहाँ से एच यूनियन ई का मान क्या दिया है 400, क्या दिया है 400। नंबर ऑफ एच का मान कितना है 250, और नंबर ऑफ ई का मान क्या है 200, और इसका मान तो निकालना है तो इसको ज्यों का त्यों ही लिखेंगे, ठीक है। अब यहाँ से देखो ये है आपका 400 बराबर, दोनों को जोड़ देंगे ये हो जाएगा 450 minus number of H intersection E हो गया। अब यहाँ से देखो 400 और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, बराबर में minus N intersection H intersection E.
तो घटाएंगे तो आ जाएगा माइनस पचास और बराबर में माइनस एच इंटरसेक्शन ई हो गया। ये देखो भैया माइनस माइनस कट गया हमारा। यहाँ से लिखेंगे कि number of H intersection E का जो मान आया हमारा वो आ गया पचास, यही हो गया आंसर। यानी पचास ऐसे लोग हैं जो दोनों हिंदी भी बोलते हैं और अंग्रेजी भी बोलते हैं। तो दोनों भाषा बोलने वाले की संख्या, दोनों बोलने वाले की संख्या, बोलने वाले की संख्या क्या है भैया, पचास है आंसर। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है किसी को, तो नहीं दिक्कत है तो चौथा क्वेश्चन में आ जाते हैं। चौथा क्वेश्चन तो बहुत इजी है। ये क्या बोल दिया, यदि एस और टी दो ऐसे समुच्चय हैं कि एस में इक्कीस, टी में बत्तीस और एस इंटरसेक्शन टी में ग्यारह अवयव हैं तो एस यूनियन टी में कितने अवयव। बहुत इजी है ये तो, बहुत इजी है यार, जस्ट वैसा ही बनेगा जैसे पीछे सब क्वेश्चन बनाए हो। क्या क्या दिया है, नंबर ऑफ एस यानी ओ दिया है इक्कीस, नंबर ऑफ टी ये दिया है बत्तीस, और दोनों को मिला करके number of S intersection T ये दिया है ग्यारह। आपसे पूछ क्या रहा है कि number of S union T बताइए क्या होगा। इसका फॉर्मूला तो जानते हो, बस एक्स वाई की जगह क्या आ गया, एस और टी। एस यूनियन टी बराबर फॉर्मूला होगा N S plus N T minus number of S intersection T. ठीक है, इसका मान क्या दिया है, इसका मान तो नहीं दिया है, यही तो निकलना है, तो इसको ज्यों का त्यों लिखेंगे। ये कितना दिया है, एन एस, एन एस है इक्कीस और एन टी, एन टी है बत्तीस और minus number of S intersection T का मान क्या दिया है ग्यारह, हमने लिख लिया ग्यारह। अब number of S union T बराबर इक्कीस और बत्तीस को जब जोड़ेंगे तो क्या होगा, तिरपन होगा, क्या तिरपन होगा, और माइनस ग्यारह, तो number of S union T का जो मान आ जाएगा, तिरपन में से ग्यारह घटाएंगे तो बयालीस आ जाएगा। तो ये देखो बयालीस अवयव होंगे। हो गया, बहुत इजी है ये सब कुछ नहीं है, बहुत इजी। ठीक है, आओ चार नंबर हो गया ना, तो पांच नंबर भी देख लो, पांच नंबर भी बहुत इजी है, जस्ट इसी के जैसा बनेगा। यदि एक्स और वाई दो ऐसे समुच्चय हैं कि एक्स में चालीस और एक्स यूनियन वाई में साठ और एक्स इंटरसेक्शन वाई में दस, तो वाई में सिर्फ बताने के लिए बात कर रहा है। आइए, ओहो यहाँ पर Solution लिखा जाएगा, नंबर नहीं डाला जाएगा। ठीक है, तो चलो जो जो दिया है लिख लो। नंबर ऑफ एक्स में दिया है चालीस, ठीक है। Number of X intersect A number of X union Y में दिया है साठ और number of X intersection Y में दिया है दस। आपसे पूछ रहा है कि नंबर ऑफ वाई में क्या होगा, तो उसके लिए क्या करना है, इसके लिए कुछ फार्मूला थोड़ी होता है, बस डायरेक्ट ए वाला, ए सबके लिए गुरु मंत्र है, ठीक है, इसे याद रखो। तो number of X plus number of Y minus हो जाएगा number of X intersection Y. जिसका जिसका मान है रख दो। एक्स यूनियन वाई का मान क्या दिया है साठ, तो लिख दो साठ, और यहाँ से एन एक्स का मान चालीस, तो लिखो चालीस। एन वाई का मान नहीं दिया है तो ज्यों का त्यों, minus N X intersection Y का मान दस, तो दस लिखो। अब चलो अब क्या करेंगे, ये साठ बराबर चालीस में से दस जाएगा तीस प्लस एन वाई। यहाँ से देखो ये साठ और ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस बराबर एन वाई। साठ में से तीस जाएगा ये होगा तीस बराबर एन वाई। यहाँ से लिख देंगे अतः एन वाई का जो मान आ गया वो तीस आ गया, यही आंसर हो गया। समझ गए, बहुत इजी है, ध्यान से करोगे ना सब इजी है। और इस तरह का प्रश्न आपके एयरफोर्स नेवी में पूछे जाएंगे, इसलिए ध्यान से कर लो, ठीक है। अब चलो क्वेश्चन नंबर छः को देखते हैं। छः नंबर है कि सत्तर व्यक्तियों के समूह में सैंतीस कॉफी बावन चाय पसंद करते हैं और प्रत्येक व्यक्ति दोनों में से कम से कम एक पेय पसंद करते हैं, ठीक है। तो कितने व्यक्ति कॉफी और चाय दोनों पसंद करते हैं? अच्छा ये क्वेश्चन है, कैसे बनाया जाएगा देखो हम बताते हैं आपको। इसको कुछ नहीं करना है, पहले तो देखो एक कॉफ़ी है और एक चाय वाले लोग हैं, दो लोग हैं सिर्फ कॉफ़ी और चाय वाले। तो कॉफ़ी को हम क्या करते हैं सी से सूचित कर लेते हैं और चाय को टी से, ठीक है। तो एन सी का जो मान दिया है वो दिया है आपका सैंतीस और एन टी का जो मान दिया है वो दिया है आपका बावन। और टोटल व्यक्ति चाय और कॉफ़ी दोनों को मिला करके पीने वाले व्यक्ति कितने हैं, दोनों को मिला करके पीने वाले व्यक्ति टोटल सत्तर हैं, लिख दिए सत्तर। जो दिया था हमने उसको लिख लिया। आपसे पूछ क्या रहा है ये देखिए कि दोनों, हाँ तो कितने व्यक्ति कॉफ़ी और चाय दोनों, दोनों पूछ रहा है कितने पी रहे हैं, तो यानी हमें number of C intersection T बताना है। वो गुरु मंत्र दिए थे ना कि दोनों जब कहेगा तो इंटरसेक्शन निकालना है, तो उसे याद नहीं रखोगे तो फिर बाद में पछताना पड़ेगा, समझ गए। चलो तो फॉर्मूला लगा दो, एन सी यूनियन टी बराबर N C plus N T Minus N C intersection T. इसका मान क्या दिया है सत्तर, तो लिखो सत्तर। एन सी का मान दिया है सैंतीस और एन टी का मान दिया है बावन और माइनस इसका तो निकलना है, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ से ये सत्तर बराबर दोनों को जोड़ेंगे, बावन और सैंतीस नवासी हो जाएगा, minus N C intersection T हो गया। अब ये देखो सत्तर, ये प्लस इधर जाएगा तो माइनस, बराबर में माइनस सी इंटरसेक्शन टी हो गया। इसको घटाएंगे तो क्या आएगा, माइनस उन्नीस आ जाएगा, बराबर minus C intersection T. Minus minus cut गया, यानी number of C intersection T का जो मान आ गया उन्नीस आ गया। यानी लास्ट में लिखेंगे कि चाय और कॉफ़ी दोनों पीने वाले व्यक्ति की संख्या क्या हुआ, उन्नीस हो गया। हो गया, यही तो था, और इसमें कुछ है, बहुत इजी है, ठीक है, ध्यान से करो बस। चलो छः हो गया, सात देखो, सात देखो, सात ला दिए प्रश्न। क्या बोला है कि पैंसठ व्यक्तियों के समूह में चालीस व्यक्ति क्रिकेट और दस व्यक्ति क्रिकेट तथा टेनिस दोनों को पसंद करते हैं, तो कितने व्यक्ति केवल टेनिस को पसंद करते हैं किंतु क्रिकेट को नहीं, कितने व्यक्ति टेनिस को पसंद करते हैं। अच्छा मस्त क्वेश्चन है, ध्यान से करोगे तभी बनने वाला, ऐसे नहीं बनने वाला। वो भी गुरु मंत्र जो दिए है ना उसी से बनेगा। पहले सिंपल क्वेश्चन है, उसको हल करो। क्या क्या दिया है इसमें देखो, क्रिकेट को हम किससे करेंगे, सी से, और क्रिकेट और टेनिस को टी से डिनोट करेंगे। तो हम यहाँ देख रहे हैं कि जो क्रिकेट वाले व्यक्ति हैं चालीस है, यानी एन सी ये कितने हैं चालीस, और एन टी टेनिस वाले कितने हैं, टेनिस वाले दस हैं, ठीक है, बहुत कम है ये लोग, ये दस है। अब चलो दोनों को मिलाकर कितने हैं, number of C union T, ये लोग हैं पैंसठ, ठीक है। अब हमें बताना क्या है, हमें बताना क्या है ये तो पहले सोच लो कि नंबर ऑफ टी तो दस दे ही दिया, अच्छा नंबर ऑफ ये दिया है, नहीं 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 नहीं, ये जो दस दिया है व्यक्ति क्रिकेट तथा टेनिस दोनों को पसंद करने वाले हैं, ओ ये एक सिंगल नहीं है, number of C intersection T दोनों को मिला करके पसंद करने वाले दस हैं। आपको ये बताना है कि टेनिस कितने लोग पसंद करते हैं, तो लगा देते हैं formula number of C union T का क्या हो जाएगा, number of C plus number of T minus number of C intersection T. इसका मान दिया है ना, इसका मान दिया है पैंसठ, इसका मान चालीस, इसका मान नहीं दिया है ज्यों का त्यों, और इसका मान दस दिया है। तो यहाँ से हो जाएगा पैंसठ बराबर चालीस में से दस जाएगा तीस प्लस एन टी हो गया। यहाँ से हो जाएगा पैंसठ प्लस तो माइनस बराबर एन टी हो गया। यहाँ से कितना जाएगा, यहाँ से आ जाएगा पैंतीस बराबर एन टी, यानी हमारा एन टी यानी टेनिस खेलने वाले कितने लोग हैं, पैंतीस। ठीक है, ये तो हो गया। किंतु क्रिकेट को नहीं पसंद करने वाले, अच्छा क्रिकेट को नहीं पसंद करने वाले लोगों की संख्या बताना है, ठीक है, और साथ में कितने टेनिस को पसंद करते हैं। ये देखो, ये जो पैंतीस लोग आए हैं इसमें से कुछ लोग ऐसे भी हैं जो क्रिकेट को भी पसंद कर रहे हैं। तो केवल टेनिस पसंद करने वाले की संख्या निकालना है ना। देखो यहाँ पर बोला है केवल टेनिस पसंद करते हैं उसको बताना है। तो केवल जब आपको बोले हैं ना कि देखो ये मंत्र देखो, जब केवल का बात पूछा जाएगा केवल ए निकालने के लिए, तो उसमें से जो इंटरसेक्शन वाला पार्ट रहता है उसे माइनस करते हैं केवल निकालने के लिए। तो यहाँ भी क्या निकालना है, यहाँ भी सिर्फ केवल निकालना है। तो केवल निकालने के लिए क्या करेंगे, लिखेंगे केवल केवल टेनिस पसंद, केवल टेनिस पसंद करने वाले की संख्या, की संख्या क्या हो जाएगा, नंबर ऑफ टी में से उसको number of C intersection T को माइनस कर देंगे। तो क्या आ जाएगा, नंबर ऑफ टी कितना है पैंतीस माइनस ये कितना दिया है दस ना, ऊपर देखो दस, यानी केवल टेनिस पसंद करने वाले पच्चीस लोग हैं। ठीक है, और टेनिस पसंद करने वाले मतलब केवल टेनिस पसंद करने वाले पैंतीस, उसमें से दस ऐसे भी लोग हैं जो क्रिकेट को ही पसंद करते हैं। और सिर्फ टेनिस पसंद करने वाले, टेनिस पसंद करने वाले, टेनिस पसंद करने वालों की संख्या, पसंद करने वाले की संख्या वो है पैंतीस। केवल पसंद करने वाला का अलग फार्मूला, टेनिस पसंद करने के लिए अलग फार्मूला, यही तो यूनिक बनाता है क्वेश्चन को। ठीक है, इसीलिए पहले ही आपको गुरु मंत्र दे देते कैसे निकालना है। ठीक है ना, अब तो बात को समझ गए होंगे। चलो बहुत बढ़िया, अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर एट। क्वेश्चन एट देखो कि एक कमेटी में पचास व्यक्ति फ्रेंच, बीस व्यक्ति स्पेनिश और दस व्यक्ति स्पेनिश और फ्रेंच दोनों भाषाओं को बोल सकते हैं, तो कितने व्यक्ति इन दोनों भाषाओं का कम से कम भाषा बोल सकते हैं। पहले तो ध्यान दो कि बोला क्या है।
फ्रेंच को एफ से डिनोट करते हैं, यानी एन एफ का जो मान है वो पचास दिया है, जो दिया उसे लिख दो, फिर अपने आप पता चल जाएगा। स्पेनिश को एस से डिनोट कर लो, एन एस जो है स्पेनिश बोलने वाले बीस हैं, दोनों बोलने वाले कितने हैं दस, यानी number of S intersection F intersection ना, एफ इंटरसेक्शन एस जो है वो दस है। अब बोला है कि कम से कम, तो कम से कम वाला गुरु मंत्र दिए है ना कि जब कम से कम निकालने के लिए बात करेगा तो समझ लेना कि यूनियन निकालना है। तो क्या यहाँ पर निकलेगा, union, number of A F union S क्या होगा, फॉर्मूला लगा दो, number of F union S बराबर N F plus N S minus number of F intersection S, ठीक है। तो number of F union S बराबर ए दिया है पचास और ए दिया है बीस और ए दिया है दस, तो number of F union S बराबर सत्तर माइनस दस, यानी number of F union S जो होगा वो हो जाएगा साठ, यानी कम से कम एक भाषा बोलने वालों की संख्या कितना हो गए, साठ हो गए, आंसर। इसी के साथ हम लोग का ये prashnavali भी कंप्लीट होता है। अगले prashnavali में हम लोग विविध prashnavali देखेंगे, बहुत ही अभी इंपॉर्टेंट है, तो कल की वीडियो में हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. Video पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जिनको टेंथ इलेवेंथ की पूरी मैथ पढ़नी है वो हमारे मेंबरशिप में भी ज्वाइन हो सकते हैं। मात्र चार सौ निन्यानवे में आपका पूरा इलेवेंथ के मैथ कंप्लीट कराने के फुल गारंटी, साथ में नोट्स भी मिलेगा। कोई डाउट आएगा तो अलग से क्लास में अपना पूछ भी सकते हो, वो कॉल करके वीडियो कॉल करके बताया जाता है। डाउट क्लास जब ज्वाइन करोगे तो सब चीज़ बता दिया जाएगा। जुड़ना होगा तो इस नंबर पे सर से कॉल करके बात कर लीजिएगा कैसे क्या करना है, ठीक है, वो सारी चीज़ बता देंगे। मात्र चार सौ निन्यानवे में ऐप पर पढ़ाया जाएगा, पूरा मस्ती से पढ़ाया जाएगा यार। जिनको ज्वाइन करना है सर से बात कर लो। Thank you so much, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो।